लो गैज मैं फूर्ष रवापका स्वागत करते हूं दे नियूस टॉक चैनल में शुषान सिंग को लेके बड़ी अपडेट हमारे सामने आदी है जहां पर बताया जारा है कि शुषान सिंग ने जो की सुसाइड की है उससे पहले उन्होंने सुबा सुबा ट्वीट किये थे तीन ट्वीट किये थे और उस दोरान भी उन्होंने वो ट्वीट डिलीट भी कर दिये थे और उस ट्वीट में उन्होंने जिकर भी किया था चलिए हम आपको पूरी अपडेट बताते हैं कि यह अपडेट क्या है और उन्होंने यह सब चीज़े क्यों लिखी थे सब चीज को तो गाइस जैसे कि आप लोगों को पता है कि बॉलिवुड एक्टर शुशान सिंग राजपुत ने 14 जून को अपने घर में अपने बंगले में अपने रूम पे सुसाइड कर लिया फांसी का फंदा लगा के उस दुरान ही ये काफे सारे सवाल खड़े होगे कि आखिरकार इतने सक्सेसफुल इंसान ने ऐसा कदम क्यों उठा लिया उन्होंने कोई भी सुसाइड नोट बगरा कुछ नहीं छोड़ा हुआ था और अभी एक तीन ट्वीट्स है जो कि आज तक ने अभी बाहर निकाली है और 14 जून को उन्होंने सुसाइड करने से पहले मॉर्निंग 5.43 मिनिट पे उन्होंने ट्वीट किये थे तीन तो चलिए मैं आपको बताती हूँ कि उन्होंने पहला ट्वीट जो है उन्होंने क्या लिखा था उन्होंने लिखा थे कि हम आदमियों में हमारी सहत हमारी मानसिक स्थिती हमारे विचारों के बारे में हमारी जिन्दगी के बारे में पूछा नहीं जाता है हमें उस तरहां ट्वीट किया जाता है ये सब चीजें जो उन्होंने लिखी हैं तो ये चीज बता रहे हैं कि जो वो आप बीती अपनी बता रहे हैं कि हमसे कोई पूछता नहीं कि हम कैसे हैं मैं इन सब चीजों से काफी घुजर चुका हूं और इस तरहां की कोशिश करकर के मैं अब ठक चुका हूँ आप लोगों के साथ ये एक लंबा सफर रहा मैं नहीं जानता कि ये मैं क्या ट्वीट कर रहा हूँ उस दुरान ही उनकी मानसिक सिती के बारे में यहां पर पता चलता है कि वो कितने जादा इरिटेट हो चुके थे जो भी उनके साथ थे तो वो उनके सिर्फ फेम के साथ ही जुड़ते थे ना कि उनके हालचाल के बारे में हम आदमी आदमी का हालचाल कुछते पर मीन नहीं करते हैं जो कि एक बात सच है जो कि वो जाते जाते लिग गए हैं शुशान सिंग ने दूसरी अपनी ट्वीट मे से तंग आ चुका हूँ, इस इंडॉस्री से तंग आ चुका हूँ, मुझे फेम नहीं चाहिए, मुझे यह रेस्ट चाहिए जो की होती है, हाला कि यह मैं क्या कर रहा हूं, मुझे नहीं पता, तो उसके बाद उन्होंने तीसरी ट्वीट की, इसके बाद मैं यह सब कुछ खत कर रहा हूं एक अच्छे अंत के लिए दूर जा रहा हूं लेकिन तुम लोगों के पास रहने के लिए हो सकता है कि इसके बाद लोग एक दूसरे से बात करना शुरू करेंगे अपने विचारों को अपने अंदर रखना बंध नहीं करेंगे फिर मिलेंगे दुनिया के एक गुड़ बाई उसके बाद उन्होंने ये ट्वीट डिलीड कर दे इससे साफसा पता चल सकता है कि वह बहुत ज़्यदा प्रेपेर हो चुके थे सुसाइट करने के लिए आई होग गाईस आप लोगों का अपडेटिटिड हमाई जानकर जानके अपडेटिड हुआ होगा इससे साथ मैं लेती हुँ जाज़त बबाई जेके नमश्यों